Hello everyone, welcome back to my channel, Radiology career तो दोस्तों सभी का स्वागा थे नहीं वीडियो में और दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले admission process की, मैंने देखा कि बहुत ज़्यादा comments चैनल पर आ रहा है आप लोग confusion में हो रहा है की sir, admission कैसे ले और admission के process में आपको problem हो रही है, आपको समझ नहीं आ रहा है कैसे college को ढूंड़े और कहां पर जाएं और उस college के बारे में कैसे पता करें कि ये college अच्छा है की नहीं है मुझे बहुत ज़्यादा comments आए, तो आज की वीडियो में आपको ये सारा doubt आपका clear हो जाएगा दोस्तों वीडियो अच्छे लगए तो वीडियो को लाइक करना चैनल पर चैनल को subscribe करके जाना और वीडियो का बिनी skip करते हो देखना आज पूरी टेल आपको समझाने वाला हो और आप अच्छे से समझ जाएंगे, तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तों मुझे सबसे पहला कमेंट जो आता है सबसे जादा कि मतलब किसर वाइडमेसन कैसे लो只是 क्या इसके बारे में सबसे ज़ाद मुझे कमेंट्स करके पूछते रहते हैं तो दोस्तों admission लेने का आपके पास दो तरीका मैंने आपको हमेशा हर वीडियो में यही बताईए और सभी जगह आपको यही चीज काम आने वाला आप carefully सुनियेगा मेरी बातों को देखे सबसे पहले क्या होता है एक तो होता direct admission कराना दूसरा तरीका होता है कि government में आपको जाना वो होता है interest के थूरू कोई भी government college हो या university हो government या private mostly यह जगहां पर आपको interest देना पड़ता है यहां पर क्या होता है कि जो बड़े सा अस्तान होते हो interest लेते ही लेते हैं दोस्तों तो आपको वहां पर interest देना पड़ेगा और direct admission वहीं पर होता है जैसे कि कोई college हो गए college में आपको direct admission हो जाता है कुछ मतलब university होती है जो direct admission ले सकती है तो जो direct admission में क्या होता है आपको simply आपको अपना document share करना होता है college को जैसे आपने 10th and 12th का mark sheet देना होता है अधार card देना होता है अपना photos देना होता है साथ में आपको migration certificate अगर आपके यहां लगती है तो उसको देना होगा और उसके साथ-साथ आपको देना होगा यहां पे transfer certificate यानि कि TCG से कहते है जो कि UP विहार राजस्थान में यह जाज-जादा जगहां पे चलती है और migration जम्मों कर्समीर में mostly चलता है और इसा सिक्किम साइड में मनिपूर साइड में यहां पे migration certificates बनते है तो बोड के बाद यह चीज़ आपको लेके जाना है कॉलेज में आप आपको admission मिल जाएगा यह simple सा तरीका है और साथ में आपको payment करना होता है कॉलेज को जो भी college direct admission लेती है उनको आपको simply payment करना होता है payment करने के बाद documents दे दो आप आपका admission हो जाएगा और जो आपका government में जानेगा यानि कि जो entrance के थ्रूज आना होता है उसमें government एक form निकालती है जैसे मैंने कुछ पहले पहले आपको बताया था entrance exam में इस बार किया हूँ आपका rank बनेगा rank बनेगा आप जैसे कि अच्छा paper करके rank में आते हो तभी आपका selection radiology के लिए चुना जाएगा तो यह दूसरा तरीका था दोस्तों यानि की simple admission कराना कोई बड़ी बात नहीं है यहापे आपको मैंने government का भी तरीका बता दिया और आपको direct admission का भी तरीका बता दिया और अभी भी बहुत सारों के सर मेरा admission करा दिया admission करा दिया admission करा है काफी सारे दो बच्चों करा है वह काफी कुछ है जिन college में भी उनको दिया हूँ बड़ दोस्तों मैं rebel नहीं करूँ किसी भी college का नाम आपको openly नहीं बता सकता है आपको college में admission लेना तो आप मुझे instagram पे message करिए आपको description में admission link मिलता है आप मैं इस्टाग्राम पे इस पे आपसे हमारी बात हो जाएगी आपको मैं college के details दे दूँगा आपको दिखा दूँगा college आपकी बात करा दूँगा आप महां पे जाके admission ले सकते हैं direct admission ले सकते हैं और government university से affiliated college आपको दूँगा ताकि आपकी दूगरी बने वह गौर्मेंट के थूँग ही बनके आए तो यह process आपका admissions का और लोग कहते हैं कि college डूणने की बात हो so college आप कैसे डूणने के लिए आपको क्या करना होता है आप सबसे पहले google पे जाते हो वहां पे search करते है तो बहुत सार status हैं जहां पर सिर्फ उर्सि抵ण का Josh झाहा रहा है रिडियॉगी में diplomas का course जहां पर करा जारा है वहां से आप बिलकुल डिप्लोमा कराएं क reply को कinky diploma में काफी जादा loss होता है मैंने आप लोग को हमेशा बता है diploma आपको time जाता देना होता है और आपको हर जीज़ करने की अथर्टी भी नहीं मिलती है इसलिए मेरे हाल से तो बैचलर ही बैस्ट है आप बैचलर सी करो तो आप Google पर जाते हो वहाँ पर सर्च करते हो लेकिन आपको नहीं मिलता है तो क्या होता है आप लोग का बहुत सारी साइट मिलती हैं इंडीड की हो के बाद साइड में कॉलेज का उप्सन होता है उस कॉलेज के उप्सन पर क्लिक करो वहाँ पर तो आपको दिख जागा कौन-कौन से कॉलेज इनुवस्टी से अफ्लेट है उनके पास डिग्री होती है रिडियोलजी की और उससे भी अच्छा तरीका है कि आप जिस इनुव अच्छा है बखासा बनाया हुआ है लेकिन उनका मैनेज्मेंट जिस्टम है जो कोई रोस रिगerald है ही नहीं दोस्तोओ उनका college चल रहा है, जैसे चल रहा है, पैसे आ रहा है college में, और बच्चों से कोई मतलब नहीं, बच्चे पढ़ने आ रहा है कि नहीं, class उनके regular हो रहा है कि नहीं, तो यह सब बहुत चीज मतलब important होती है, देखना, आप लोग को देखना पड़ेगा कि आपका जो college है, पहले पता करना होता है कि यह चीज अच्छा है कि नहीं, system वहाँ का management system best है कि नहीं best है, तो दोस्तों यह चीज होता है, आपको देखना, सबसे पहले आप कोई college में डिमिशन लो, तो आप यह चीज जरूर देखना, कि आपका management system कैसा है वहाँ पे, तो यह थी information आपको admissions की और college ढ दूनने का तरीका, तो दोस्तों वीडियो अच्छी लेकर तो वीडियो को like कर देना, चैनल पे नो, चैनल को subscribe करके जाना, और white wallow button जरूर दबा देना, subscribe का बहुत जादा आप लोग का help मिलना, support मिलना चैनल पे, बहुत अच्छा है, यहाँ पे support मुझे मिल रहा है, और thank you so 5K की family होने वाली है, तो पटापट जिन्हों ने subscribe नहीं किया, subscribe कर लिए चैनल को, मिलेंगे एक अच्छी वीडियो के साथ,